Hey guys, I am Ajay from dev11 और इस वीडियो में मैं आपको कीज़ इन अ लिस्ट कॉन्सेप्ट के बारे में बताऊंगा। तो हमने सीखा था कैसे लिस्ट को React में रेंडर करते हैं। चलिए एक एग्जांपल से याद करते हैं। तो मेरे पास एक ये पीपल एरे है जिसमें तीन एलिमेंट्स है और मैं उस एरे पे मैप करके जे एस एक्स एलिमेंट्स बना के रिटर्न कर रहा हूँ और उस एरे को जे एक्स एक्स के अंदर रेंडर कर रहा हूँ। तो अगर आप ऐप स्टार्ट करेंगे, लेट्स से दिस, अब देखेंगे तीन एलिमेंट्स हैं जो कि एल आई एलिमेंट्स है, राइट। तो इट वर्क्स फाइन, लेकिन अगर आप डेव कंसोल खोल के देखेंगे तो आप देखेंगे एक वार्निंग है and it reads like this, each child in a list should have a unique key prop. अभी की प्रॉप है क्या? वेल, की React में एक स्पेशल स्ट्रिंग एट्रीब्यूट होता है जिसको आपको यूज़ करना होता है जब भी आप एक लिस्ट को रेंडर करते हैं। की एक यूनिक आइडेंटिटी की तरह बिहेव करता है for each element in the list. Means कि एक की एक एलिमेंट को यूनिकली आइडेंटिफाई करेगा इन अ लिस्ट। और कीज़ का नीड क्या है? कीज़ React को हेल्प करते हैं इन आइडेंटिफाइंग कौन से एलिमेंट्स चेंज, अपडेट या डिलीट हो गए हैं लिस्ट से। कैसे, वो हम थोड़ी देर में देखेंगे, पर पहले एग्जांपल से समझते हैं कीज़ को ऐसे यूज़ करना और कैसे इस वार्निंग को हटाएं। तो कोड में जाके आप देखेंगे पर्सन एरे में एल आई एलिमेंट लिस्ट हो रहा है, रिटर्न हो रहा है, राइट। तो इस की को कुछ ऐसे यूज़ करना है, key equals to value. Key भी एक प्रॉप की तरह ही होता है, बट ये काफ़ी एक स्पेशल प्रॉप होता है React में। अब वैल्यू में क्या देना है, जैसे मैंने बताया था कि यूनिक होना चाहिए हर एलिमेंट के लिए। तो लेट्स से पीपल एलिमेंट में भी जो तीन एलिमेंट वो तीनों यूनिक है, तो हम हर पर्सन को ही की दे देते हैं बिकॉज पर्सन यूनिक है पूरे एरे में, राइट। तो फॉर नाउ अब ये करते हैं, let's say save, refresh, and आप देखेंगे वार्निंग हट गई, है ना। बट अगर मान लो मैंने एक और एलिमेंट ऐड कर दिया, लेट्स से सेम एलिमेंट, तो ये ज़रूरी नहीं है कि हर पर्सन का नाम सेम हो, राइट। तो ये भी आ सकता है। तो अगर मैं इसको सेव करूँगा तो आप देखेंगे वार्निंग आ गई, encounter two children with the same key this key should be unique so that components maintain their identity across updates. तो मैंने आपको बताया था कि हर एलिमेंट के लिए यूनिक होना चाहिए। तो अब इस केस में क्या करें? वेल, आप देख सकते हैं एरे के एलिमेंट्स की वैल्यू सेम हो सकती है, बट इंडेक्स तो यूनिक होगा, राइट। इसका इंडेक्स ज़ीरो है, वन है, टू है, थ्री है, ये तो हमेशा यूनिक होने वाला है। तो इंडेक्स को की की तरह यूज़ कर सकते हैं ऐसे केसेस में। तो मैप एलिमेंट दो आर्ग्यूमेंट लेता है, पर्सन एंड इंडेक्स। तो आप उस इंडेक्स को लेके यहाँ पे की की तरह यूज़ करेंगे, रिफ्रेश एंड देखेंगे वार्निंग चलेगी, राइट। अब एक थोड़ा और कॉम्प्लेक्स एग्जांपल ले लेते हैं। Let's say instead of array of strings एक एरे ऑफ ऑब्जेक्ट होता तो।
तो मैंने एक एरे ऑफ ऑब्जेक्ट्स बना दिया है, हर ऑब्जेक्ट के अंदर एक आईडी है और एक नेम है। अभी आईडी जनरली डेटाबेस से भी आ सकता है और आपके बैकएंड से आता है। तो मोस्ट ऑफ द टाइम जब भी आप डेटाबेस से फेच करते हैं रिकॉर्ड्स या बैकएंड से फेच करते हो तो आपके पास अगर एरे आती है तो जनरली उनमें एक आईडी होती है, राइट। तो आप उसी सेंस में मान लो कि ये एक पीपल एरे है और ये बैकएंड से आई है, उसमें एक आईडी है, नेम है। तो इंस्टेड ऑफ इंडेक्स हम इस आईडी को यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे, person dot I D as key, because her element के लिए वो यूनिक होने वाली है, राइट। हमें कुछ ऐसा चाहिए की के लिए जो यूनिक हो, and then person dot name. Now refresh and it works without warning. Now instead of name आप इसमें कॉम्प्लेक्स एलिमेंट्स भी रिटर्न करा सकते हो मैप में, राइट। सो थोड़ा कॉम्प्लेक्स एलिमेंट लिख लेते हैं। For example instead of list U L हटा के एंड डिव डिव्स यूज़ कर लेते हैं, okay. And I will return a div, जिसके अंदर दो और डिव होंगे। First one name and then an ID. Okay, save it. You see it is there. अब आप देख सकते हो कि की मैंने सिर्फ इस टॉप एलिमेंट को दिया है रादर देन इन सबको। रूल ऑफ थंब ये है कि आपको बस टॉप एलिमेंट को ही की देनी होती है, ताकि ये जो टोटल एलिमेंट है, राइट, इस पे एक यूनिक की प्रॉप जा सके, ताकि हर एरे के एलिमेंट में उसको हम आइडेंटिफाई कर पाएँ यूजिंग दिस की। हर एक एलिमेंट को की नहीं देना, सिर्फ जो टॉप एलिमेंट में आप रिटर्न कर रहे हैं मैप के अंदर, सिर्फ उसी को की देना है, ओके। अब देखते हैं कि कस्टम कंपोनेंट में कैसे की पास करें। तो let's say instead of this मैं इसको एक कस्टम कंपोनेंट बना दूं। I will call it list item and person prop की तरह ले लेते हैं यहाँ से, ओके। आईडी नेम, तो आपको यहाँ की पास नहीं करनी होती, आई विल शो यू कि कहाँ की पास करनी होती है। लिस्ट आइटम कॉपी करते हैं, यहाँ से रिटर्न करते हैं।
and prop pass कर देते हैं। तो अगर यहाँ आपको से आप सेव करेंगे तो वेरी लेट्स वेरीफाई कि काम कर रहा है, बट फिर से वार्निंग आ गई क्योंकि की प्रॉप पास नहीं किया। तो अब की प्रॉप आप यहाँ पे पास करेंगे, ना कि वहाँ पे। जहाँ भी मैप में रिटर्न करा रहे हैं वहाँ पे की प्रॉप पास करेंगे करना होता है। Okay, if you to key equals to person dot I D, save, road and error is warning is gone, right. अब ये जो की प्रॉप है, राइट, जनरली जो भी आप प्रॉप पास करते हैं वो यहाँ एक्सेसिबल होता है कंपोनेंट के अंदर, बट की एक स्पेशल प्रॉप है जो कि चिल्ड्रन को पास नहीं किया जाता। तो अगर मैं यहाँ पे की प्रॉप एक्सेस करने की कोशिश करूँ एंड लेट्स से मैं कंसोल लॉग कर लेता हूँ, सेव, आप देखेंगे अनडिफाइंड होगा, right, undefined. And actually React आपको वार्निंग भी दे रहा है, key is not a prop, trying to access it will return in undefined being return, because key pass नहीं होता चिल्ड्रन में। ओके, अगर आपको कुछ ऐसी वैल्यू चाहिए जो की के इक्वल है बट आपको चिल्ड्रन में पास करनी है, तो आप same value but different prop name से पास कर दो। मान लो आप आईडी ही पास कर दो and then you can access it. अगर मैं यहाँ आईडी पास कर दूँ instead of key, then I I can access it. Okay, अब एक और चीज़ है, ये जो की प्रॉप है, राइट, इसको हर एलिमेंट के लिए इसको ग्लोबली यूनिक होने की ज़रूरत नहीं है। इट मीन्स कि अगर मैं इसको दो बार कॉपी कर दूँ, राइट, दैट मीन्स मैं पीपल एरे को दो बार यूज़ कर रहा हूँ, तो सेम की दो डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में अलाउड है, बट जो मैप एलिमेंट एरे है उस पर जब आइटरेट करेंगे तो उसके सिबलिंग्स में उसको यूनिक होना है। तो अगर मैं इसको सेव करूं और रिलोड करूं तो कोई एरर नहीं आएगा, बिकॉज उसको ग्लोबली यूनिक होने की ज़रूरत नहीं है, उसे बस अपने सिबलिंग्स में यूनिक होना है। ओके, तो हमने देखा कैसे कीज़ को यूज़ करते हैं और सिंटेक्स क्या है जब भी लिस्ट को रेंडर करते हैं। और मैंने आपको शुरू में एक चीज़ बोली थी कि कीज़ React को हेल्प करता है इन आइडेंटिफाइंग कौन से एलिमेंट्स चेंज, अपडेट या डिलीट हो गए हैं लिस्ट में। अब आइए समझते हैं कैसे। तो यहाँ पे मैंने एक डायग्राम बना दिया है, जूम इन। तो एक ये लिस्ट है ए बी सी जिसमें तीन एलिमेंट्स है और ये भी डॉम में ये लिस्ट प्रेजेंट है। ओके, अब मान लो आपको इस लिस्ट में एक एलिमेंट ऐड करना, अभी इसको कोई कीज़ नहीं दी हुई है, मान लो अभी कोई की पास नहीं है और आपको एक एलिमेंट ऐड करना है डी एंड में, तो नई लिस्ट क्या बनेगी? Let me copy it.
and let's copy D, है ना। तो React को अब ये जो ओरिजिनल लिस्ट है इसको अपडेट करना है इस न्यू लिस्ट से जो अभी नए री रेंडरिंग में बनी है, राइट, क्योंकि हमने एक एलिमेंट ऐड कर दिया। तो React कैसे इस अपडेट को हैंडल करेगा? वेल, React क्या करता है, इन दोनों एरे पे साइमल्टेनियसली आइटरेट करता है और म्यूटेशन जनरेट करता है कि एक्चुअली क्या चेंज हुआ और मुझे क्या नया करना है। तो क्या करेगा React, इस पे जाएगा और इस पे जाएगा, जब साइमल्टेनियसली पैरेलली चलेगा इन दोनों पे तो देखेगा दोनों सेम है तो कोई चेंज नहीं, डी और बी भी सेम है कोई चेंज नहीं, सी और सी सेम है कोई चेंज नहीं, यहाँ पर डी नहीं है यहाँ पर डी है, तो उसे एक डी एलिमेंट बनाना होगा म्यूटेशन में। एंड जब म्यूटेशन ये आइटरेट हो जाएगा और म्यूटेशन देखेगा कि ये सारा काम मुझे करना है, देन एक नया एलिमेंट बना के वो ओरिजिनल लिस्ट को अपडेट कर देगा। सिंपल, राइट। बट अब प्रॉब्लम यहाँ पे है, एंड में ऐड करना ठीक था, बट मान लो आपको डी एलिमेंट को शुरू में ऐड करना होता तो लिस्ट कैसे बनती? Well, let me move it. तो लिस्ट ऐसे बनती है, राइट। अब React फिर से साइमल्टेनियसली पैर एक दोनों पे आइटरेट करेगा। उसने देखा ए और डी सेम नहीं है तो React डी एलिमेंट बना देगा, क्योंकि दोनों सेम नहीं है तो उसे डी बनाना पड़ेगा। तो देखा बी और ए सेम नहीं है तो उसे ए भी बनाना पड़ेगा। फिर देखेगा सी और बी सेम नहीं है तो उसे बी भी बनाना पड़ेगा, और देखेगा कि यहाँ पे सी नहीं है बट यहाँ पे सी है तो सी भी बनाना पड़ेगा। तो आप देख सकते हो उसको हर एलिमेंट को म्यूटेट करना पड़ा, तो पूरा ट्री ही दोबारा जनरेट करना पड़ गया। एंड यू कैन सी कितना इनएफिशिएंट है ये, राइट। तो मैं कैसे React को बताऊँ कि ये जो तीन कंपोनेंट्स थे ये एक्चुअली सेम ही हैं जो ओरिजिनली थे, इन्हें दोबारा बनाने की ज़रूरत नहीं थी, ये बस रीऑर्डर हुए हैं लिस्ट के अंदर। वेल, यहाँ पे की आता है, क्योंकि की हर एलिमेंट के लिए यूनिक है, तो मैं कीज़ की हेल्प से आइडेंटिफाई कर सकता हूँ कि कौन सा एलिमेंट सेम ही है जो पहले था, कुछ चेंज नहीं हुआ उसमें। दैट मीन्स कि अगर मैं मान लो इनको की दे दूँ, let's say A B C and ये यूनिक है, ओके, तो जो न्यू लिस्ट है उसमें इसकी की सेम रहेगी, इसकी बी सी एंड इसकी की नई की बनेगी डी। तो आप देखेंगे कि जब React इस पर आइटरेट करे देखेगा कि ये की और ये की तो सेम है, दैट मीन्स elements तो एलिमेंट सेम ही है, बस रीऑर्डर हुआ है। तो ये जब नया एलिमेंट है, राइट, उससे दोबारा जनरेट नहीं करना पड़ेगा बिकॉज की सेम है तो वो पिछला एलिमेंट ही यूज़ कर सकता है। ऐसे बी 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 का भी की मिल जाएगा, सी का भी की मिल जाएगा, तो ये दोनों बनाने नहीं पड़े, एंड सिर्फ एक डी बनाना पड़ा जिसकी की डी थी, राइट। तो आप देख सकते हैं हमने सेम एफिशिएंसी पे आ गए वापस, सिर्फ हमें एक म्यूटेशन करना पड़ा, and that is how it's suppose to be, right, क्योंकि हमने सिर्फ एक ही चेंज किया तो एक म्यूटेशन जनरेट होना चाहिए, ये बस रीऑर्डरिंग हुई है एलिमेंट्स की।
एंड साथ साथ आप ये भी देख सकते हैं कि ये की सेम रहती है यहाँ पे, राइट। दैट मीन्स कि आपको कीज़ ऐसी चूज़ करनी है जो स्टेबल रहे। It should not be a random number, जैसे आप मैथ डॉट रैंडम करके की जनरेट कर लो या कुछ और करो, it should not be like that, क्योंकि की जब ओरिजिनल एरे न्यू एरे पे आइटरेट होगी तो की सेम रहनी चाहिए ताकि, और स्टेबल रहनी चाहिए ताकि React आइडेंटिफाई कर सके कि ये तो सेम ही एलिमेंट है। अगर मान लो आप मैथ डॉट रैंडम कर रहे होते हो और यहाँ पे ए था, यहाँ पे उसकी की मान लो कि लेट्स से ई बन जाती, तो की तो मैं होती नहीं मैच, तो उसे एलिमेंट फिर से दोबारा बनाना पड़ता, तो वो इनएफिशिएंट हो जाता फिर से। इसलिए की बहुत स्टेबल होनी चाहिए। तो जनरली डेटाबेस से आईडी या कुछ ऐसी की यूज़ करिए जो यूनिक है और स्टेबल है। तो ये था keys in React and how to use keys while while rendering a list. अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और React कोर्स की बाकी वीडियोस पढ़ने के लिए एंड प्रैक्टिस प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए dev11.in website को विजिट करें।